हेलो, कैसे हो आप लोग, आप सब लोग? आज मैं दोबारा से एक, एक वीडियो लेके आया हूँ आपके सामने। काफ़ी टाइम से मैंने वीडियो बनाया भी नहीं था, करीब एक महीना हो गया। और आज, आज मैंने सोचा कुछ मेरे पास इन्फॉर्मेशन है एक पर्टिकुलर टॉपिक के लिए रिगार्डिंग, तो मैंने कहा एक बार आपको आज वीडियो बनाऊँ और कुछ आपको बताऊँ। आ, जो जो भी लोग क्रोएशिया आ रहे हैं, ड्राइविंग में आ रहे हैं, हैवी ड्राइविंग में आ रहे हैं, टैक्सी ड्राइविंग में आ रहे हैं, फूड डिलीवरी में आ रहे हैं, बेसिकली उनके लिए वीडियो है ये। मतलब जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है उनके लिए वीडियो है ये। और बेसिकली ये पर, मेन पर्पज सिर्फ यही है कि मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा हूँ इस वीडियो के थ्रू कि जो भी लोग ड्राइविंग लाइसेंस लेके आ रहे हैं तो वो यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस कैसे बनवाएं, how to convert driving licence from India to Croatia local licence में। तो मैं, मैं, मैं वही प्रोसेस आज आपके सामने रखूँगा कि स्टेप बाय स्टेप कैसे बनता है लाइसेंस और कितने टाइम में बनता है, कितने पैसे में बनता है। इसके बाद टैक्सी के रिगार्डिंग बात करूँगा आपसे। सपोज आपको टैक्सी चलानी है तो उसके लिए क्या-क्या स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं, ये दो चीज़ों के बारे में आप आज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, थैंक यू सो मच। आपने मेरे पिछले वीडियो को इतना लाइक किया, शेयर किया, कमेंट किया, उसके लिए थैंक यू सो मच। चलिए आज चलिए अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेसिकली मैं फर्स्ट स्टेप की बात करता हूँ। मुझे सबसे पहले अपना ट्रांस अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो अटैच कराना पड़ेगा। कहाँ कराना पड़ेगा? मेरी embassy में जाके। मैं अपने embassy जाऊँगा, ऑनलाइन फॉर्म होता है वहाँ पे, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करूँगा मैं वहाँ पे। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के बाद अपने सारे डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करूँगा। देन उसके बाद उनके पास पूरी इन्फॉर्मेशन चली जाएगी, ठीक है, एक बात। फिर वो हमारी इन्फॉर्मेशन देख के, सब कुछ जांच परख के, अपने मेरे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देख के, वो वहाँ पे एक अपना फॉर्मेट है उनका, वो एक पेज का, वो ए फोर साइज पेज में एक फॉर्मेट में अपने सारे मेरी डिटेल आ जाएगी लाइसेंस की, मेरी पर्सनल वो आ जाएगी डिटेल। देन उस पर अपना साइन साइन और स्टैम्प लगा के वो मुझे दे देंगे। वो बेसिकली वैलिडेट हो गया कि हाँ दिस इज माई लाइसेंस और करेक्ट इन्फॉर्मेशन है और मेरा ही ये मेरा ही लाइसेंस है, ठीक है। देन एक चीज़ हो गया। और वहाँ फीस कितनी जमा करनी पड़ती है? वहाँ फीस जमा करनी पड़ती है nineteen euro, nineteen one nine, उन्नीस यूरो पे करनी पड़ती है।
और दो या तीन घंटे में ये सारा काम हो जाता है अटेस्टेशन का, ठीक है। अटेस्टेशन और validation एक ही चीज़ है यहाँ पर, यहाँ पर बोलते हैं, यहाँ बोलते हैं validation, ठीक है। Then उसके बाद मैं जाऊँगा अपने driving लाइसेंस को लेके ट्रांसलेशन के लिए। ट्रांसलेशन के मैं कितना पैसा खर्च होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। ट्रांसलेशन में खर्च होता है twenty euro, twenty euro पे करना है वहाँ पे। अपना जो driving लाइसेंस है हमको मेल करना है, मेल करके वो आपको दो सेम डे या नेक्स्ट डे आपको लाइसेंस मिल जाएगा विथ ट्रांसलेशन, ठीक है। उसके ट्वेंटी euro पे करके आपको लाइसेंस ले लो वो। Then एक काम हो गया, दो काम हो गए। Then तीस, चौथा, तीसरा काम हम करेंगे मेडिकल। मेडिकल के लिए हम कहाँ जाएंगे? यहाँ पे जगह जगह मेडिकल सेंटर बने हुए हैं, वो मेडिकल सेंटर पे जाएंगे। फिफ्टी euro fees है वहाँ पे। उसमें क्या होता है? उसमें होता है ये कि आपका बेसिकली साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है, उसमें आप मतलब मेंटली फिट होने चाहिए, वो चीज़ होती है। एक आई टेस्ट होता है, then उसके बाद आपका बीपी और ये शुगर वुगर चेक करते हैं। Then उसके बाद आपको सर्टिफिकेट दे देंगे कि this is your certificate to fit for your driving. ये तीन प्रोसेस है आपका, अटेस्टेशन का, ट्रांसलेशन का और मेडिकल का। Then उसके बाद आप जाओगे final police station, police station जाओगे, वहाँ पे जाके आपको ये ये सारी चीज़ें दिखानी, डॉक्यूमेंट दिखाने हैं। डॉक्यूमेंट दिखा के आपको फ़ी पे करनी होती है। बाजू में ही पोस्ता होगा वहाँ पे, वहाँ वहाँ पे जाओ आप, फीस पे करो। बट इस फीस में दो है प्रोसेस, आपको एक महीने बाद लेना है तो उसके लिए पे करना है ट्वेंटी euro. अगर आपको तीन दिन के अंदर लेना है तो पे करना है twenty six point something cent आपको पे करने हैं, twenty, twenty six point something cent euro पे करने हैं। और फिर आपको तीन दिन के अंदर आपको लाइसेंस मिल जाएगा और ये आपको पुराना वाला लाइसेंस है वो जमा हो जाएगा उसी टाइम पे। सिंपल ये प्रोसेस है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको सारे लिंक दे दूंगा। ट्रांसलेशन कहाँ कहाँ से कराएं, मेडिकल कहाँ से कराएं, Police station कौन सा है, ये सारे लिंक मैं इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहाँ जाके एक बार सर्च कर लें, देख लें, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी विदाउट एनी सपोर्ट। आप इंडिपेंडेंटली जाओ, ना तो आपको कोई क्रोएशियन लोकल बंदे की ज़रूरत है, ना कोई कंपनी वाले की ज़रूरत है। आप खुद जाओ, खुद का लाइसेंस बनवाओ अपने आप। बट आपको प्रोसेस पता होना चाहिए। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी से प्रोसेस पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने आप जाओ, लाइसेंस बनवाओ।
बस, ये चीज़ है। सबसे देन उसके बाद आपको वो एक एक्नॉलेजमेंट देंगे। एक्नॉलेजमेंट देने के बाद आपको जाना कहाँ पे? एक आ, उनका एक ऑफिस है वहाँ जाना है। तीन वो आपको वहाँ पर एड्रेस भी बता बता देंगे कि इस एड्रेस पे जाना है। उस एड्रेस पे जाके तीन दिन में आपने स्लिप निकाल के उस जो जो वहाँ पे काउंटर पे वो नंबर आ जाएगा उस नंबर काउंटर पे जाना है। काउंटर पे जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट अपने आईडी शो करनी है आपको जो एक एक्नॉलेजमेंट मिला होगा उसको शो करना है देन उसके बाद आपको लाइसेंस मिल जाएगा तुरंत। यही सिंपल प्रोसेस है। इसके अलावा एक और चीज़ है। दूसरी चीज़, अगर आप टैक्सी ड्राइव करना चाहते हो, टैक्सी ड्राइव करने के लिए यहाँ पे लोग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास, लोकल पीसीसी पीसीसी होनी चाहिए आपके पास, टीआरसी होनी चाहिए, ठीक है। और एक Taxi Permit होता है, Taxi Permit वो होना चाहिए। Taxi Permit में क्या है, Taxi Permit लेने के लिए आपको टैक्सी जो <clears throat> Taxi Permit लेने के लिए आपको एक टेस्ट देना पड़ेगा। वो टेस्ट भी होता है फ्री, फ्री कुछ भी नहीं होता है यहाँ पे। टैक्स देने के लिए आपको फोर्टी euro पे करना पड़ेंगे। उनकी एक वेबसाइट है, वेबसाइट पर जाके आपको वो एक पीडीएफ डाउनलोड करनी पड़ेगी। उसमें पूरे क्वेश्चंस होते हैं सारे, क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा, ट्रांसलेट कर, करके इंग्लिश में, वो क्वेश्चन में होते हैं, वो ट्रांसलेट करके आपको इंग्लिश में पूरे पढ़ने पड़ेंगे, तैयारी करनी पड़ेगी। उसी पीडीएफ के अंदर जितने सारे क्वेश्चन आंसर हैं सबको पढ़ के उन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं सारे, और सिक्सटी क्वेश्चन आते हैं, फोर्टी फाइव मिनट का टेस्ट होता है, और आउट ऑफ सिक्सटी आपको फोर्टी टू लाने कंपलसरी हैं। अगर, अगर आप फोर्टी वन पे आए ना तो भी फेल हो जाओगे आप। फिर दोबारा से आपको, आपको कितने पे, पे करने पड़ेंगे, फोर्टी euro. तो इसीलिए मैं इसके डिस्क्रिप्शन में आपको वो उसकी वेबसाइट भी दे दूंगा जहाँ से Taxi Permit मिलता है आपको, वहाँ पे आप जाओ, गो थ्रू करो, या मैं आपको पूरी पीडीएफ ही दे दूंगा इसमें। आप पीडीएफ डाउनलोड करो, आप पढ़ो उसको, आप दो दिन में वो पूरी पीडीएफ आप पढ़ सकते हो। देन उसके बाद टेस्ट दो, और टेस्ट हर दिन होता है, टेस्ट डेली होता है, मंडे टू फ्राइडे उस जगह। आप डेली, आप दो दिन तैयारी कर लो, तीन दिन जाकर टेस्ट दे दो, सिंपल। और सिर्फ मल्टीपल चॉइस होती है, टिक मार्क वाला।
उसमें आपको वो वो करना सर्कल पेन से, बस सही आंसर पे। ये है प्रोसेस Taxi Permit लेने का। देन उसके बाद आप Taxi Permit मिलने के बाद आप टैक्सी चला सकते हो। और आपके पास टैक्सी चलाने का लाइसेंस भी मिल गया कि हाँ Taxi Permit है, आपका आपका driving लाइसेंस है, टीआरसी है, कॉन्ट्रैक्ट है, पीसीसी है, सारे डॉक्यूमेंट हैं, आप टैक्सी आराम से चला सकते हो। यही था सिंपल प्रोसेस। यही मैं आज बताने के लिए आपको आपको मैंने ये वीडियो बनाया है। एक बेसिकली एजुकेशनल पर्पज और इंफॉर्मेटिव पर्पज, यही मेरा एक था कि मैं आपके थोड़ा सा हेल्प कर दूं इस, ये इस वीडियो के माध्यम से, और मैंने आज वही किया है। इसके लिए थैंक यू सो मच। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। Thank you so much.